हेलो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ का यूनिट वन DIGITAL DOCUMENTATION के अंदर। ठीक है, इसमें हमने दो सेशन हमने कंप्लीट कर लिए। आज हम थर्ड सेशन के बारे में बात करेंगे जो कि है क्रिएट एंड यूज़ टेम्पलेट्स। तो हमें टेम्पलेट्स कैसे क्रिएट करने हैं, उन टेम्पलेट्स को कैसे यूज़ करना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि हमें इसके अंदर पढ़ना क्या-क्या है। हम इसके अंदर टेम्पलेट का इंट्रोडक्शन देखेंगे, टेम्पलेट होता क्या है, प्री डिफाइंड टेम्पलेट्स को कैसे यूज़ करा जाता है, किसी नए टेम्पलेट को कैसे क्रिएट करा जाता है, कस्टम डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट को कैसे सेटअप करते हैं, डॉक्यूमेंट को कैसे अपडेट करते हैं, किसी दूसरे टेम्पलेट में कैसे चेंजेस करते हैं और टेम्पलेट्स को कैसे यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि टेम्पलेट होता क्या है। ठीक, तो टेम्पलेट एक तरीके का एक मॉडल है that is use to create other document. तो हमें एक तरीके से दूसरे डॉक्यूमेंट को दूसरे डॉक्यूमेंट में यूज़ करने के लिए काम में आता है। मतलब इसका ये है कि टेम्पलेट एक फॉर्मेटेड डॉक्यूमेंट है। ठीक है, एक टेम्पलेट में एक फॉर्मेटेड डॉक्यूमेंट बना हुआ है जिसके अंदर हमें सिर्फ एडिटिंग करनी होती है और हम अपने ईजिली तरीके से उस पर काम कर सकते हैं। टेम्पलेट क्रिएट करने के दो तरीके हैं। पहला, हम टेम्पलेट डॉक्यूमेंट से क्रिएट कर सकते हैं और दूसरा तरीका होता है विजार्ड से क्रिएट करने का। तो अगर मैं आपसे डॉक्यूमेंट के लिए बात करूं तो यहाँ पर हमारे पास कुछ सेवरल स्टेप्स होते हैं डॉक्यूमेंट से क्रिएट करने के। सबसे पहले हम क्या करेंगे, open a new and existing document that of you want to make into a template. तो हम पहले सबसे पहले जाएंगे न्यू पे जाएंगे, वहाँ हम टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं। जो भी हमें कंटेंट ऐड करना है, स्टाइल करना है, उसको हम ऐड करेंगे। ठीक है, या हम मेन मेन्यू में जाएंगे, वहाँ पर फाइल पे जाएंगे, फाइल के अंदर टेम्पलेट्स का ऑप्शन होगा। टेम्पलेट्स के पे जब जाएंगे वहाँ पर हमारे पास तीन ऑप्शन हमें मिलते हैं, एक तरीके से न्यू टेम्पलेट का, सेव टेम्पलेट का, एक तरीके से हमें मैनेज टेम्पलेट्स का भी हमें ऑप्शन मिलता है। तो अगर मैं सेव टेम्पलेट पे क्लिक करूँगा तो हमारे जो सेव्ड टेम्पलेट जो हो रखे हैं तो वहाँ से मैं ओपन कर सकता हूँ। कोई न्यू टेम्पलेट बनाना चाहता हूँ मैं न्यू टेम्पलेट बना, बना सकता हूँ। हमारे पास एक कैटेगरी लिस्ट भी होती है वहाँ पर, जिसमें हम अपने अकॉर्डिंग जो टेम्पलेट असाइन करना चाहते हैं उस कैटेगरी में से हम उठा सकते हैं। और the category you choose has no effect on the template itself. तो इसका मतलब ये है कि जो भी हम कैटेगरी चूज़ करेंगे टेम्पलेट पे उसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, उसमें कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे उसके अंदर। ठीक है, हमारे ओरिजिनल डाटा पे कोई चेंजेस नहीं होगा। और उसके बाद हम क्या करेंगे, click okay to save the new template. तो अगर हमें वो नया टेम्पलेट बनाना है तो हम ओके कर देंगे। क्लियर। तो बढ़ते हैं प्रैक्टिकल की तरफ। तो, तो सबसे पहले आप क्या करिए, मैं आपको दो तरीके बताता हूँ इसके अंदर। पहले आप फाइल पे जाइए, फिर आप न्यू पे जाइए। यहाँ पर आपको नीचे टेम्पलेट्स ऑप्शन दिख रहा होगा, आप यहाँ से भी अपने टेम्पलेट्स क्रिएट कर सकते हैं। दूसरा तरीका क्या होता है, फाइल पे जाके टेम्पलेट्स पे आपके पास तीन ऑप्शंस होते हैं, ओपन, सेव और मैनेज टेम्पलेट्स। तो आप मैनेज टेम्पलेट्स पे क्लिक करेंगे तो आपको एक तरीके से कैटेगरीज दिखाई देंगी। ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक तरीके से सेवरल कैटेगरीज आपकी एक तरीके से यहाँ पर आ जाती है। यहाँ पर आपको अलग-अलग कैटेगरीज आपको दिखाई देगी। ये देखिए, एक, एक कैटेगरी आपकी ये रही इस तरीके से।
ठीक है, यहाँ पर आप दूसरी कैटेगरीज, यहाँ पर अलग अलग टाइप की आपको कैटेगरीज यहाँ पर आपको दिखाई देती हैं। यहाँ पर रिज्यूमे की दिखाई दे जाएगी, डिफ़ॉल्ट की दिखाई दी जाएगी, सीवी की दिखाई दी जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर आपको जोन से भी कैटेगरी आप देखना चाहते हैं, जैसे मैं एक तरीके से सीवी ले लेता हूँ, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये मेरी सीवी की कैटेगरी ओपन हो जाएँगी। तो एक तरीके से फॉर्मेटेड डॉक्यूमेंट की तरह ही होता है टेम्पलेट, जहाँ पर आप सिर्फ आपको क्या करनी पड़ती है, एडिटिंग करनी होती है। तो आपको एक अलग से एक सीवी बनाने की जरूरत नहीं है, आपके पास एक सीवी बना बनाया आपको मिल जाएगा, जिसमें आपको क्या सिर्फ करनी पड़ेगी, एडिटिंग करनी पड़ेगी। ठीक है, तो आपको समझ में आएगा कि टेम्पलेट आपको एक तरीके से प्री डिफाइंड टेम्पलेट आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो ये तरीका होता है प्री डिफाइंड का। आगे बढ़ते हैं, अगर मुझे विजार्ड के विजार्ड के थ्रू अपने टेम्पलेट को क्रिएट करना हो तो यहाँ पर भी एक सिंपल सा फंडा है। फाइल पे आप जाइए, यहाँ पर आप देख लीजिए डायग्राम में भी विजार्ड पे आप जाएंगे तो यहाँ पर अलग अलग आपको टेम्पलेट्स दिखाई देंगे, लेटर्स, फैक्स, एजेंडा, प्रेजेंटेशन। तो यहाँ से भी अपने अपने टेम्पलेट्स को आप क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, तो विजार्ड वहाँ पर जो भी आपको इंस्ट्रक्शन आप दिखाई देंगे, आप उस इंस्ट्रक्शन को फॉलो कर लीजिए। ठीक है, तो वहाँ पर भी आप अपने तरीके से टेम्पलेट्स को बना सकते हैं। तो एक बार मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूँ कैसे आपको करना है। यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर आप फाइल में जाएंगे, विजार्ड पे जाएंगे, यहाँ पर अलग अलग टेम्पलेट्स, किसी भी टेम्पलेट पे आप जब क्लिक करेंगे तो एक डायगोनल बॉक्स ओपन हो जाएगा। तो इसमें आप अपने अकॉर्डिंग, जैसे लेटर ऑफ पेज डिस्प्ले, अपने अकॉर्डिंग जिस टाइप का आपको टेम्पलेट चाहिए वहाँ से आप टेम्पलेट बना सकते हैं। ठीक है, तो आगे बात करते हैं हम इसके
कि हमें टेम्पलेट क्रिएट कैसे करना होता है और एक कस्टम डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट को कैसे सेटअप करें। तो चलते हैं एक वीडियो के अकॉर्डिंग, जिसमें मैंने यहाँ पर एक तरीके से एक फॉर्मेट ले रखा है। ठीक है, तो यहाँ पर आमतौर पर एक स्टूडेंट्स के फॉर्मेट है, तो यहाँ पर एक तरीके से स्टूडेंट्स काफ़ी बार हमें फॉर्म भरता है, तो बार बार मुझे क्रिएट करने की जरूरत नहीं पड़ती, तो मैं इसके यहाँ पर एक टेम्पलेट क्रिएट कर लेता हूँ। उसके लिए मुझे क्या करना होगा, सबसे पहले मैं जाऊँगा फाइल पे, फाइल पे जाके क्लिक करूँगा मैं यहाँ पर सेव एज पे। ठीक है, सेव एज के ऑप्शन पे मैं जाके क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मुझे एक टॉप मिलेगा सेव एज टाइप, यहाँ पर मैं जाके क्लिक करूँगा तो यहाँ पर मुझे ऑप्शन मिलेगा टेम्पलेट का। ठीक है, तो यहाँ पर टेम्पलेट करके जो भी फाइल का नाम मुझे देना है, मैं यहाँ पर एक फ़ाइल का नाम दे देता हूँ। यहाँ पर मैं एक नाम इन्फॉर्म कर देता हूँ, इनकम डिक्लेरेशन के नाम से, और उसमें मैं यहाँ पर फाइल को सेव कर लेता हूँ। तो ये जो मेरा बनेगा टेम्पलेट फॉर्मेट मेरा बन जाएगा। अब मुझे क्या करना है, मुझे इस जो मैंने टेम्पलेट बनाया है इसको ओपन करना है। ठीक है, तो पहले मुझे अपने ये टेम्पलेट सेटअप भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं एक तरीके से कोई नई फाइल ले लेता हूँ, न्यू फाइल में अब मुझे वो टेम्पलेट चाहिए। ठीक है, मैं न्यू पे जाऊँगा, यहाँ पर मैं एक तरीके से टेम्पलेट्स पे जाऊँगा। तो यहाँ पर मुझे पहले क्या करना पड़ेगा, अपने टेम्पलेट को इसमें रखना होगा, इस टेम्पलेट को। ठीक है, तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, यहाँ पर मैं इंपोर्ट करूँगा। इंपोर्ट में जाके माई टेम्पलेट्स ओके करूँगा। ये मैंने टेम्पलेट्स का रखा है, टेम्पलेट इन्फॉर्मेशन, इसको ओपन करूँगा। यहाँ पर अब मेरा टेम्पलेट क्या हो जाएगा, इंपोर्ट हो जाएगा। ये देख लीजिए ऊपर इनकम डिक्लेरेशन, यहाँ पर क्लिक करूँगा, ओपन करूँगा तो मेरा यहाँ पर एक टेम्पलेट क्या हो गया, क्रिएट हो गया। अब बात करते हैं कि अगर मुझे कोई डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट सेट करना है तो इसका मतलब ये होता है कि जब भी मैं एक तरीके से न्यू पे क्लिक करूँ, न्यू टेम्पलेट पे क्लिक करूँ तो मेरा डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट मेरे पास आ जाए, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, फाइल्स में जाएंगे हम, टेम्पलेट्स में जाएंगे, ऑर्गेनाइज में जाएंगे, एक डायगोनल बॉक्स आपके पास ओपन हो जाएगा, ठीक है। वहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में जो से फोल्डर में आपका टेम्पलेट है उस पर आप क्लिक करेंगे, अपना जो टेम्पलेट फाइल है उस पर आप जाके क्लिक करेंगे। राइट हैंड साइड में आपको कमांड्स का ऑप्शन दिखाई देगा और वहाँ पर आप कर देंगे चूज सेट डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट, ठीक है। तो यहाँ पर आप इस तरीके से अपने टेम्पलेट को बाय डिफ़ॉल्ट सेट कर सकते हैं। इसके लिए मैं आपको एक प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ। इस तरीके से आप फाइल पे जाके टेम्पलेट्स इस डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके पास एक डायगोनल बॉक्स आ जाएगा आपको। यहाँ पर आप ऑर्गेनाइज पे क्लिक करेंगे। ऑर्गेनाइज पे क्लिक करने के बाद जो अपने माई टेम्पलेट पे क्लिक करेंगे, माई टेम्पलेट पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो आपकी फाइल का नाम हो उस पर आप जाके क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर मेरी फाइल का नाम है और यहाँ पर राइट हैंड साइड में कमांड्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर नीचे आ जाएगा सेट एज डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट। तो इस तरीके से आप अपने डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट को सेट कर सकते हैं, ठीक है।
लास्ट में हम देखेंगे कि अगर मुझे उसी टेम्पलेट में कुछ चेंजेस करने हैं और वही चेंजेस मेरे पास आ गया है तो changing to a different template कैसे करेंगे। सबसे पहले हम जाएंगे एक तरीके से वापस फाइल में, ठीक है। जो सा टेम्पलेट पहले मेरे को चाहिए होगा पहले मैं उस टेम्पलेट में देखूंगा। विजार्ड में नहीं आता, ये एक तरीके से आपको टेम्पलेट में ऑप्शंस में मिलेगा। टेम्पलेट में जाएंगे, ओपन ए टेम्पलेट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो मैंने जैसे एक टेम्पलेट पहले से क्रिएट किया हुआ था, यहाँ पर मैं इसको ओपन कर लूँगा तो हमारे पास जो टेम्पलेट हमने पहले बनाया था इस तरीके से हमारे ओपन करके आ जाएगा, ठीक। तो इसके अंदर हम मैं क्या करूँगा, एक तरीके से मैं इस टेम्पलेट में कुछ चेंजेस करना चाहता हूँ। तो जैसे मैंने नीचे वाला पोर्शन में एक तरीके से इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ पहले माउस से, मैंने इसको सिलेक्ट करके मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ। तो यहाँ पर कलर चेंज करने के बाद जैसे मैं कलर चेंज कर देता हूँ, इसको ये कलर देता हूँ। अब मैं यहाँ पर करूँगा कंट्रोल प्लस एस, मैंने इस फाइल को सेव कर लिया एक तरीके से टेम्पलेट को। अब मैं क्या करूँगा कि फिर से किसी दूसरी फाइल में, नई फाइल में जाऊँगा, यहाँ पर दोबारा से न्यू पे जाके टेम्पलेट्स पे क्लिक करूँगा। तो जो मैंने टेम्पलेट मैंने पहले बनाया था इंफॉर्मेशन डिक्लेरेशन, मैं इस पर क्लिक करूँगा तो आप, आप देखेंगे जो मैंने चेंजेस करे थे तो उन्हीं चेंजेस के साथ मेरे पास वो टेम्पलेट बन के आ गया है, ठीक है। तो इसको एक तरीके से बोलते हैं updating to a different template. तो कैसे मुझे टेम्पलेट्स को अपडेट करना है। तो लास्ट में जो हमारा जो टॉपिक था यूजिंग ए टेम्पलेट, वो भी सेम ही है। जैसे हम टेम्पलेट को यूज़ कैसे करते हैं, जो कि मैंने आपको फर्स्ट स्टार्टिंग में मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है। तो ओपन ए टेम्पलेट या सेव ए टेम्पलेट, आप टेम्पलेट को सेव कर सकते हैं, ठीक है, सेव एज कर सकते हैं। तो यहाँ पर काफ़ी काफ़ी चीज़ें हैं टेम्पलेट्स को सेव करने के। कंट्रोल एस से भी सेव करके भी आप टेम्पलेट्स को क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो यही था टेम्पलेट का टॉपिक आज के लिए। मिलते हैं अपने नए टॉपिक में बहुत ही जल्द। और लास्ट में वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय।